नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel the nationalist media में आप सभी का स्वागत है। जब आप किसी नई जगह पर शिफ्ट होते हैं, आप किसी नए प्लेस पर अपना घर लेते हैं, भले किराए का हो भले खुद का ले रहे हो, तो वो जरूरी है कि आसपास का माहौल जानना, जरूरी है कि आस पड़ोस के बारे में जानना। और यदि अगर आप किसी जगह पर रहने नहीं जाते हैं, आप बहुत सालों से इस जगह पे रह रहे हैं, लेकिन अगर आपके आसपास कोई नया रहने आया है तो ये भी बहुत जरूरी है कि वो कैसे माहौल से आया है, वो कैसे इंसान है, खास तौर पे वो किस पंथ से है, बहुत जरूरी होता है। क्योंकि अगर वो ऐसे पंथ से हैं जो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा एकदम से गुस्सा हो जाते हैं, एग्रेसिव मोड में रहते हैं छोटी छोटी बातों के अंदर भी, तो भी जरूरी है कि आपके आसपास का माहौल खराब होगा। यदि अगर आप किसी ना किसी तरीके से वेजिटेरियन हैं और अगर आपके आस पड़ोस वाला नॉन वेजिटेरियन है तो भी आपका कहीं ना कहीं माहौल खराब होगा। क्योंकि अगर आप वेजिटेरियन हैं और आपके आसपास वाला भले हिंदू भी है लेकिन नॉनवेज खाता है तो अपने घर के आसपास कुछ ना कुछ मांस मच्छी वगैरह कुछ ना कुछ फेंकेगा और वहां की स्मेल जो है वो आपको बर्दाश्त नहीं होगी। तो बहुत सोच समझ के अपना घर लीजिएगा जहां भी आप ले रहे हैं, भले आपके आसपास रहने वाला कोई भी हो, किसी भी पंथ का हो, हिंदू ही क्यों ना हो, कैसा भी हो, लेकिन जरूरी है कि अपना सोच समझ के लीजिए। अब यही बात आती है कुछ ऐसी जगह की जहां से बहुत सारे हिंदू बार बार पलायन करते हैं कि उसका रीजन क्या रहता है। कई जगह पर यह कहा जाता है उसका रीजन रहता है कि वहां के जो माहौल के लोग होते हैं वो जानबूझकर आपकी जगह पर कब्जा करने के लिए आपके साथ कलेश करते हैं, बार बार आपको प्रताड़ित करते हैं, बार बार आपको तंग करते हैं। ऐसे बहुत से रीजन है जिसकी वजह से आपको पलायन करना पड़ता है। लेकिन यदि आप पलायन नहीं करते तो वो ऐसे रीजन पैदा करते हैं कि आप पलायन करने के लिए मजबूर हो जाएं। हाल ही में एक ऐसी घटना हुई है जिसके कारण हमें ये एहसास होने लगा है कि यदि आपके घर के ऊपर अचानक से एक पूरी भीड़, एक पूरी मॉब आकर हमला कर दे तो आपके पास क्या तैयारी है, आपके पास ऐसा क्या जुगाड़ है, आपके पास ऐसा क्या है जिसकी वजह से आप अपने आप को बचाने में सक्षम होंगे, या आपके पास शत्रु बोध भी है कि जिससे आपको यह पता लगे कि वो आपके ऊपर हमला क्यों कर रहे हैं। शायद नहीं। खास तौर पे हम हिंदुओं की अगर बात करें तो शायद ये चीज हिंदुओं को बिल्कुल नहीं पता, शायद हिंदुओं को इस चीज का शत्रुबोध बिल्कुल नहीं है, खास तौर पे secular Hindu को तो बिल्कुल भी नहीं है। वो सोचते हैं कि हमारे आसपास रहने वाला अगर अलग पंथ से भी है, खास तौर पे कट्टरवादी पंथ से है, तो वो भी हमारे जैसा एक इंसान ही तो है, वो हमें क्या कहेगा, क्यों कहेगा, कोई रीजन होगा तभी कुछ कहेगा ना। लेकिन आप याद रखिए, यदि आपके आसपास रहने वाला हिंदू परिवार है, यदि आपके आसपास रहने वाला एक शांति प्रिय, सचमुच का शांति प्रिय परिवार है, तो अगर आपके आसपास आपके बच्चे या कोई बाहर खेल रहे हैं और अगर उनके साथ कोई झगड़ा या कोई बातचीत हो जाती है, नोकझोंक हो जाती है, तो आपके साथ कुछ नहीं बिगड़ेगा, क्योंकि आपका जो आसपास का माहौल होगा वो हर तरीके से, मतलब बच्चों के साथ कुछ भी हो लेकिन आपस में बड़े कभी नहीं झगड़ते। लेकिन यहीं पे अगर दूसरी तरफ कोई कट्टरवादी परिवार है जो अपने बच्चों की झगड़ा के बीच में आपको लेकर आ जाए, बड़ों को लेकर आ जाए, तो इसका मतलब आप एक गलत माहौल के अंदर, गलत पड़ोस के अंदर रह रहे हैं। बरेली यूपी से ये जो घटना आई है ये पिछले सोमवार की है। होता ये है कि एक हिंदू परिवार जो होता है उस पर एक पूरी मुस्लिम भीड़, पूरी मुस्लिम मॉब हमला कर देती है। घर में सिर्फ वो पत्नी होती है, यानी कि उसकी माँ होती है और बच्चा होता है। अब होता यह है कि उसका छोटा सा बच्चा आस पड़ोस के मुस्लिम बच्चों के साथ खेल रहा होता है। बहुत समय से वहां रह रहे होते हैं तो आपस में एक दूसरे के साथ मेल जोल बढ़ जाता है, बच्चे आपस में एक दूसरे के साथ खेलना शुरू कर देते हैं, भले कोई भी हो, भले किसी और पंथ का भी हो, अगर वो रह रहा है तो आपस में बच्चे एक दूसरे के साथ खेलना पसंद करते हैं और कर देते हैं। अब होता यह है कि इसी बीच आपस में दोनों बच्चों की किसी बात को लेकर झड़प हो जाती है। भाई तीन चार बच्चे, छह पांच छह बच्चे खेल रहे होंगे और आपस में किसी बात को लेकर झड़प हो जाती है, या फिर किसी बात को लेकर तू तू मैं मैं दोनों बच्चों की हो जाती है। छोटी सी बात होगी, कोई भी खेलने के बारे में किसी ने मान लो कोई क्रिकेट खेल रहा होगा तो कोई ना कोई आउट कर दिया होगा, समथिंग कुछ भी रीजन हो सकता है। लेकिन इस बात को लेकर वहां पर खड़े उन बच्चों के जो पेरेंट्स थे या उन बच्चों के चाचा दादा जो भी थे, वो पूरी मुस्लिम भीड़ जो है वो उस परिवार पर, उस घर की महिलाओं पर हमला कर देती है। और ये जो हमला है ये कोई छोटा मोटा हमला नहीं होता, पत्थरबाजी के साथ साथ पूरा पूरी मोब कोशिश करती है कि वो घर में घुसे और वहां की जो माताएं बहनें जो भी उस घर में हैं उनको नोचे, उनको बाहर खींच कर ले आए। इस तरीके से अग्रेसिव होकर उस घर में हर किसी को मारने पर उतारू हो जाते हैं। उस छोटे से बच्चे तक का भी तरस नहीं करते कि उस बच्चे का क्या होगा। ये है वो भीड़ जिससे हम आपको कहते हैं कि जितना हो सके चौकन्ना रहिए। ये आज किसी और के साथ है, जरूरी नहीं कि आपके साथ होगा, लेकिन ये जरूरी भी नहीं कि आपके साथ नहीं होगा। उस बच्चे की मां के ऊपर क्या बीती होगी सोच के देखिए कि वो घर में कितना घबराई होगी, कितना डरी होगी कि एक छोटी सी बात को लेकर, एक बच्चे की आपस में आपसदारी की बात को लेकर, जिसमें बच्चे आपस में नोकझोंक कर रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं, माता पिता का ये होता है कि बच्चों को समझा बुझा के झगड़ा सुलझाए और आपस में एक दूसरे के साथ सौहार्द भाव से रहें। लेकिन वो पूरी भीड़ बच्चों की बात पे उस महिला, उस परिवार पर हमला बोल देती है। अब महिला परेशान होती है और परेशान होकर अपने पति को फोन लगाती है कि ऐसे ऐसे घर में हो रहा है और बाहर पूरी भीड़ खड़ी है, कम से कम दर्जन भर की भीड़, उससे भी ज्यादा।
खड़ी है जो मुझे मारने की कोशिश कर रही है, मेरे घर पर पत्थर से पत्थर फेंकी जा रही है, ईंटें बरस रही हैं और मेरे घर में घुसने की कोशिश की जा रही है, मुझे परेशान किया जा रहा है। पति परेशान जहां काम पर गया हुआ था वहां से हड़बड़ाहट में वहां आने, घर आने की कोशिश करता है, लेकिन उससे पहले एक समझदारी का काम करता है कि वो पुलिस को फोन कर देता है। पुलिस को फोन करने के बाद पुलिस को साथ लेकर आता है, पुलिस साथ में आती है और उस मोब को हटाने की कोशिश करती है और बहुत हद तक उस मोब को हटा देती है। लेकिन इतनी बड़ी बात हो जब हो जाती है तो कुछ हिंदू संगठनों को भी ये बात पता लगती है और वो हिंदू संगठन उस महिला को लेकर पुलिस थाने पहुंचते हैं और वहां पर कंप्लेंट दर्ज करवाने की मांग करते हैं। ये जो घटना है ये थाना क्षेत्र फरीदपुर की है। मैं महिला का नाम या पता नहीं बताऊंगी, कुछ भी नहीं बताऊंगी, क्योंकि ऐसी जो हादसे हो जाते हैं, ऐसी जो चीजें हो जाती है, उसमें हर किसी की जान को खतरा हो सकता है, इसलिए उसे डिस्क्लोज करना सही नहीं होता। लेकिन ये जो घटना है इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमारी तैयारी क्या है। जो इनके साथ हिंदू संगठन साथ में आए, जो विश्व हिंदू परिषद के लोग साथ में आए, उनके बहुत ज्यादा मात्रा में आंदोलन यानी कि एक तरह से मांग करने पर ही इस केस को रजिस्टर्ड किया गया, वरना इस केस को रफा दफा किया जा रहा था। विश्व हिंदू परिषद के जो वहां के जो नेता है, जो वहां के अधिकारी हैं, या ये कहीं वहां के अध्यक्ष हैं, सोमपाल राठौड़, उन्होंने कहा कि यदि आपने इस, इस पर कार्रवाई सख्त तरीके से नहीं की, क्योंकि वो पूरी की पूरी मोब थी जो हर तरीके से उन्हें नोचने की कोशिश कर रही थी उस परिवार को, यदि आपने कार्रवाई नहीं की तो हम यहाँ सब बैठकर हिंदू आंदोलन करेंगे, हम सभी हिंदू संगठन बैठकर यहाँ पर आंदोलन करेंगे। और इस आंदोलन को कहीं ना कहीं देखकर वो लोग सोचने लगे कि हाँ अब तो करना पड़ेगा। और जब उन लोगों को, उस पूरी मोब को ये पता लगा कि इस तरह की बातें हो रही हैं, तो पूरी की पूरी मोब उस जगह से गायब हो गई और न जाने कहाँ चली गई। उसको ढूंढा जा रहा है, उसके ऊपर कार्रवाई भी अब शुरू कर दी गई है। परंतु सोच के देखिए कि एक पूरी की पूरी मोब एक छोटे से बच्चे के साथ हुई बच्चों की आपस की झड़प के अंदर आई और पूरे के पूरे घर के ऊपर इस तरह का हमला बोल दिया, जहां पर एक महिला अकेली थी। ये जो चीज है ना, ये किसी के साथ भी हो सकती है, आपके साथ, मेरे साथ, किसी के साथ भी हो सकती है, क्योंकि हमारी तैयारी उस तरीके से नहीं है। ये भीड़ तंत्र जो है ना पूरा के पूरा, ये सड़कों पर आने को तैयार रहता है हमेशा। एक छोटी सी आवाज इनको लगाई जाती है, एक छोटी सी चिंगारी इनको लगाई जाती है, पूरा की पूरा एक सर्कल फोन फोन पर इनका चलता है। इन ये जगह जगह जो मस्जिदें बनाते हैं, ये जगह जगह जो इस तरह के मजारे बनाते हैं, वो सिर्फ इसीलिए बनाते हैं कि इनका भीड़ तंत्र मौके पर कहीं भी इकट्ठा हो सके। ये पूरा की पूरा जो सर्कल चलता है ना, वो इसी कारण चलता है कि अगर छोटी सी बात हमारे परिवार में से किसी के ऊपर उठे, हमारी महिला के ऊपर उठे, हमारे बच्चे के ऊपर उठे, तो हम एक मिनट में पूरा मोब तैयार कर सके। ऐसे नहीं पूरी की पूरी भीड़ तंत्र एक मिनट में आ जाती है। वहीं दूसरी तरफ अगर हिंदू की बात करें तो शायद वो अपने पड़ोसी तक को भी नहीं जानते।
अब बात की आती है, क्या आपकी तैयारी है? क्या आप तैयार हैं कि अगर आपका पास, आपके घर के आसपास बिना किसी कारण से कोई ऐसी मोब हमला कर देती है? क्या आपके पास उचित उपकरण है? क्या आपके पास उचित हथियार है? क्या आप उनसे भीड़ में लड़ने के लिए तैयार हैं? अगर आप मरने को तैयार हैं कि हमें तो मरना है जी मर जाएंगे तो तो ठीक है, लेकिन अगर आप सोचते हैं कि मरना है तो क्यों ना मार के मरे, क्यों ना हम भी हम इनके ऊपर उचित जवाब दें या इनको इनके इन्हीं के भाषा में जवाब दें, तो आपको लड़ना पड़ेगा। और लड़ने के लिए आपके पास क्या तैयारी है सोच के देखिए। उनके पास तो पत्थर, कांच की बोतलें, और उनके कांच की बोतलों के अंदर न जाने क्या क्या वो भर कर घर में रखते हैं, बहुत होती हैं उनके पास। क्या आपके पास ऐसी तैयारी है? मुझे नहीं लगता आपके पास ऐसी तैयारी है, क्योंकि हिंदू आज भी सौहार्द भाव में जी रहा है, आज भी ये सोच रहा है कि हमारे साथ ऐसा नहीं होगा, ये जहां होता है वही होगा। लेकिन ऐसा नहीं है। उस महिला ने नहीं सोचा होगा कि बच्चे की बात को लेकर मेरे साथ ऐसा होगा। उस महिला ने ये नहीं सोचा होगा कि मैं किस मोहल्ले में रह रही हूँ, मेरे आसपास कौन रह रहे हैं, वो गलत है या सही। बदायूं का केस याद है आपको, जब दो पड़ोसियों ने दो छोटे छोटे बच्चों का के साथ कितना गलत तरीके से उनका गला रेत दिया था, कितना ही निर्दयी था वो जो चीज उसने की थी। वैसा ही, क्योंकि वो भी पड़ोसी थे। जब हम सोचते हैं कि हमारा पड़ोसी हमारा साथ देगा या नहीं देगा या हम पर हमला ही कर देगा, अगर आपको नहीं पता तो इतनी सी बात का चौकन्ना अवश्य रहिए, आपके आसपास कौन रह रहा है, आपकी गली में फेरी कौन लगा रहा है, कौन ये चीज नोटिस कर रहा है, रोज आपके आसपास गलियों में घूम रहा है, वो ये चौकन्ने तरीके से ढूंढ रहे हैं कि कौन सा मोहल्ला कमजोर है, कौन सा आसानी से लोगों पर विश्वास कर लेता है, कौन से वहां लोग हैं जिनके घर के अंदर महिलाएं कम हैं या ज्यादा हैं, कितने परिवार हैं जहां महिलाएं अकेली रहती हैं या फिर कोई आदमी है वो अकेला रहता है, कौन सा परिवार कहां पर किसकी तरह का इंटरेस्ट है, किसके पास कितना पैसा है, किसके पास क्या चीज है। वो ये गलियों में घूम घूम कर आपके साथ कांटेक्ट में रह रहकर कोशिश करते हैं कैसे ना कैसे पता लगे। ये उनका पूरा सर्कल चलता है। आपके आसपास जितने भी आज फेरी वाले घूम रहे होंगे, पता लगाइए, मुश्किल से होंगे कि आपको हिंदू में मिलेंगे। क्यों आपके आसपास अब आजकल नाई नाई जो एक पूरी की पूरी एक पूरी कौम होती थी हमारे यहाँ पर, हिंदुओं की यहाँ पर, जो पूरा ये उनका एक पैतृक कार्य होता था, वो खत्म हो चुका है। वो अब यही लोग करते हैं। आपको जितने भी सलून मिलेंगे वहां पर यही लोग मिलेंगे। क्यों ऐसा होता है? क्यों छोटे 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 काम को लेकर बड़े से बड़े तक आज इनकी उपलब्धि होती जा रही है? ऐसा इसलिए क्योंकि ये हर जगह को कब्जाना चाहते हैं, ये हर जगह पर घूमना चाहते हैं, ये हर जगह देखना चाहते हैं। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ सतर्क रहना है, अपनी तैयारी रखनी है कि कभी ऐसा कुछ हो, कभी भी ऐसा कुछ हो तो आप तैयार रहें। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हिंदू कभी शुरुआत नहीं करता, लेकिन जब कोई शुरुआत करता है तो उसका जवाब भी अच्छे से देता है।
बस अपनी तैयारी रखिए, क्योंकि युद्ध बाहर हो देश के या देश के अंदर, उसका होना हमेशा रहता है, हमेशा उसका शक हमेशा रहता है कि वो कभी ना कभी अवश्य होगा। ऐसा नहीं है कि बाहर के देशों से, आज इजराइल के साथ अगर युद्ध हो रहा है तो उसको देश के अंदर के लोगों को और बाहर के जो सैनिक हैं उन सबको पता है कि ऐसा होना है। भारत के साथ भी कितने ही युद्ध हुए हैं, भले चीन के भले पाकिस्तान के, उनको पता है बाहर के सैनिकों को कि आज नहीं तो कल युद्ध होना है। ये जब तक टल सकता है तब तक टालेंगे। हमें भी ये पता है कि एक दिन हमारे देश के ऊपर भी हमला होना है। हमें पता है देश के अंदर भी बहुत से ऐसे घुसपैठिए गद्दार बैठे हैं जो हमारे देश को अंदर से भीतर से खाने को तैयार हैं। ये एक दिन कभी ना कभी ऐसी स्थिति बनेगी, बस हम तैयार नहीं हैं। हम हिंदू खासतौर पे तैयार नहीं हैं। हम जातियों में बटे हुए हैं, हम सोच रहे हैं कि ऐसा कभी नहीं होगा, लेकिन ऐसा एक दिन अवश्य होगा। हो सकता है आपके जनरेशन के साथ ना हो, आपसे अगली जनरेशन के साथ हो, उससे अगली जनरेशन के साथ हो, लेकिन एक दिन अवश्य होगा। सतर्क रहने की बहुत आवश्यकता है, तैयारी रखने की बहुत आवश्यकता है आवश्यकता है। घूमिए फिरिए, सब कुछ करिए, पर अपनी तैयारी अवश्य रखिए, क्योंकि जब एक पूरी की पूरी भीड़ आपके घर पर दस्तक दे देती है, पूरी की पूरी भीड़ आपके ऊपर चढ़कर आ जाती है और आपको मारने को उतारू हो जाती है, अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाती है, कट्टरवादितापन दिखाती है, तो उस वक्त सिर्फ आप अपने साथी होते हैं और आपका ईश्वर आपका साथी होता है। आपने हिम्मत रखी, अगर आपके पास उचित हथियार है, उचित आपके पास सतर्कता है, अगर आप जागरूक हैं तो आप अपना बचाव अवश्य कर लेंगे, क्योंकि उस वक्त ना तो मौके पर आपके पास कोई पुलिस आएगी, ना कोई संगठन और ना ही कोई पड़ोसी। हो सकता है पड़ोसी एक दो आ भी जाए कि कहीं ना कहीं वो सोच लें कि शायद इसमें हमारा भी हित है, तो हो सकता है कुछ पड़ोसी आ भी जाएं, लेकिन पूरा की पूरा पड़ोस, पूरा की पूरा मोहल्ला एकदम से इकट्ठा नहीं होता, कभी नहीं होता। इसलिए जरूरी है कि अपने आप के बारे में, अपने बारे में होशियार रहिए और अपने पड़ोसियों को भी चेता कर रखिए, उन्हें भी बताइए कि ऐसा कभी ना कभी होता है और हो सकता है। इसलिए तैयारी रखनी है और कुछ नहीं करना है। हम शुरुआत कभी नहीं करते, ना कभी करेंगे, क्योंकि हमारे सनातन धर्म में भी ऐसा नहीं है, हमारी संस्कृति में ऐसा नहीं है। हम शुरुआत कभी नहीं करते, लेकिन जवाब हम सटीक देते हैं। ये हमारे धर्म और हमारी संस्कृति में है। वो देख रहे हैं कि मूर्ख कौन है आपकी गली के अंदर, वो देख रहे हैं भोला कौन है आपकी गली के अंदर, वो देख रहे हैं कि आपकी गली में, आपके मोहल्ले में, आपके परिवार में अमीर कौन है। वो देख रहे हैं कि आपके पास इतनी समझ है, आपके पास इतनी चालाकी है कि आप दूसरों के बारे में इस तरह की बातों को समझ पा रहे हैं या नहीं पा रहे हैं।
तो इन सब चीजों का आंकलन वो तो कर रहे हैं, लेकिन आपके पास इतना भी नहीं है कि आप उनके मोहल्ले में जाकर इस चीज का आंकलन कर सके। हिम्मत ही नहीं है। वहां पर उनके जब ग्रुप बन जाते हैं, वो अपने मोहल्ले से, अपने एरियो से बायकॉट कर देते हैं आप लोगों को, आपको घुसने नहीं देते जब तक आपके प्रशासन से अनुमति ना हो ना। यदि आप प्रशासन से अनुमति ना ले सको, प्रशासन आपके साथ ना चल सके, वो आपको घुसने भी नहीं देते अपने मोहल्ले में। ऐसा होता है, ऐसे बहुत से मोहल्ले, बहुत से एरिए हैं और हर राज्य में हैं जहां पर छोटे छोटे मिनी पाकिस्तान बने हुए हैं, जहां पर आप जा नहीं सकते बिना प्रशासन की मदद के। ऐसे बहुत से एरिए हैं। इसलिए जरूरी है कि अपनी तैयारी रखिए। जब वो आपको अपने एरिया में नहीं आने दे सकते तो आप उन्हें क्यों रहने की जगह देते हैं? क्यों आप ये सोचते हैं कि कोई बात नहीं, क्या हो गया, इस तरह की चीजें क्यों सोचते हैं? क्योंकि वो एक दिन अपना पूरा मोहल्ला बना लेते हैं इसी तरीके से। वो आपको पलायन करने पर मजबूर करते हैं और ऐसा होता है। और ये सिर्फ तभी होता है क्योंकि आप सेकुलरिज्म में विश्वास रखते हैं। सेकुलरिज्म में विश्वास रखिए, लेकिन सतर्क रहिए। अपने जो शत्रु बोध है उसे अवश्य जानकर रखिए, उसे जानिए, उसे हमेशा ध्यान में रहिए। आपके दिमाग में 24 घंटे ये चीज चलनी चाहिए कि हाँ, ऐसा कुछ भी होता है, ऐसा कभी भी हो सकता है। ये 24 घंटे हिंदुओं के दिमाग में चलना चाहिए। हर वक्त हर बच्चे को ये बात पता होनी चाहिए। खेले कूदे कुछ मर्जी करे, लेकिन उनके दिमाग में ये बात अवश्य रहनी चाहिए कि ऐसा भी होता है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा होगा। आप सब मेरी बात से कितने सहमत हैं, कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।